Hello friends, Kiran tech and taste में आपका स्वागत है। Friends, please like, share and subscribe my channel. मेरे वीडियो के नीचे दिए रेड बटन सब्सक्राइब को दबाएँ, साथ ही बेल आइकन को भी। आइए फ्रेंड्स, आज हम सीख लेते हैं गाजर मूली का इंस्टेंट आचार बनाना, जो कि खाने में बहुत टेस्टी होता है, क्रंची होता है और इसको आप बहुत आसानी से कुछ ही मिनटों में तैयार कर सकते हैं। इंस्टेंट आचार है, यानी कि आप सात आठ मिनट में इस अचार को तैयार करके इमीडिएटली खा सकते हैं और स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आप इसको ज़्यादा समय तक स्टोर करना चाहते हैं तो थोड़ा तेल इसके ऊपर से डालना होगा, अदरवाइज़ आप इसको आठ दस दिन, पंद्रह दिन, महीने के लिए रखना चाहते हैं तो जिस तरह से मैंने अभी बनाया है इंस्टेंट अचार, जो मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, बिल्कुल उसी तरह से बनाएँ और इसका मज़ा लीजिए। खाने में ये अचार बहुत टेस्टी होता है, गाजर मूली का मौसम है तो ज़रूर बनाया जाना चाहिए। तो आइए देखते हैं मैंने इसके लिए क्या क्या लिया है। मैंने ली है आधा किलो गाजर, 300 ग्राम के करीब मूली ली है। इनको धोकर, छीलकर, काट कर ओवरनाइट रखने के बाद, सुखाने के बाद, दो घंटे धूप में रखने के बाद अब मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। हल्दी मिर्च लिया है मैंने, दो टीस्पून लेने हैं lal mirch के, डेढ़ टीस्पून लेना है हल्दी का, नमक लिया है दो टीस्पून, rai powder लिया है एक टीस्पून, एक से डेढ़ टीस्पून यूज़ कर सकते हैं आप। एक टीस्पून यूज़ करना है हमने sarson dana, और ये लिया है मैंने vinegar तीन टेबलस्पून, हींग लेनी है दो पिंच, और इसके लिए हम लेंगे oil चार से पाँच टेबल स्पून तक आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने चार टेबल स्पून oil इसमें यूज़ कर रही हूँ। ये हींग मैंने निकाल ली है। तो सबसे पहले हमने oil को गर्म करना है। एक पैन में, कढ़ाई में, किसी भी चीज़ में आप डालकर तेल को गर्म करें। अच्छा गर्म होने होने दें उसको, और उसके बाद उसमें ऐड करें हींग और साथ ही ऐड कर दें राई। जो हमने सरसों का दाना लिया है उसे यूज़ करें। और काली वाली जो सरसों होती है थोड़ा सा वो भी हम लेंगे, उसका भी एक थोड़ा सा डिफरेंट फ्लेवर होता है, बहुत अच्छी लगती है। वो भी आधा टीस्पून हम इसमें डालेंगे। ऑप्शनल है, अगर आप एक छोटी वाली राई जो होती है वो डालना चाहते हैं वो डाल लें, या फिर ब्लैक वाली जो मोटी राई होती है वो भी डाल सकते हैं, जिसे सरसों के दाने के नाम से जाना जाता है। अच्छे से इसको क्रैकल होने दें, भुनने दें। देखिए इस तरह से जब ये बिल्कुल अच्छे से क्रैकल होने लगे, राई जब बहुत अच्छे से घी में पक भुन जाती है तो वो थोड़ी थोड़ी हल्का सा उसका वाइट सा वो दिखने लगता है। और इसके बाद हमने गरम तेल में ही ऐड करना है हल्दी मिर्च। ये मैंने ब्लैक वाली राई ली है, ये आधा टीस्पून डाल रही हूँ मैं। और इसके बाद हमने फ्लेम को करना है कम, मीडियम कर लें। और जल्दी से इसमें ऐड करना है हमने हल्दी, lal mirch, नमक नमक और साथ ही ऐड कर देना है हमने गाजर मूली। नमक को मैं गरम तेल में एकदम से डालती हूँ इसलिए कि उसका जो मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है।
गाजर मूली को ऐड करने के बाद इसको लगातार हिलाना है, मिक्स करना है। थोड़ी सी मैंने फ्रेंड्स इसमें हरी मिर्च भी डाली हुई है, ये ऑप्शनल है अगर आपको पसंद हो। इससे थोड़ा सा हरी मिर्च का भी इसमें फ्लेवर आ जाएगा और थोड़ा और तीखापन बढ़ जाता है। अचार जितना ज़्यादा स्पाइसी हो उतना ही टेस्टी लगता है, क्योंकि अचार को अचार की तरह यानी कि किसी भी चीज़ के साथ हम थोड़ा थोड़ा ही खाते हैं, उसको तीखापन एक अच्छा सा टेस्ट देने के लिए। तो इसमें जो स्पाइसेस हैं आप थोड़े से ज़्यादा रखें। देखिए मैंने फुल फ्लेम रखा है गैस और इसको हमने लगातार स्पून के साथ किसी भी पलटे के साथ चलाते रहना है ताकि ये एक तो मसाले ना जलें, दूसरा इसके अंदर जो पानी है, मॉइस्चर है थोड़ा सा बाकी जो गाजर मूली में या नमक से जो हो जाता है वो सूख सूख जाए बिल्कुल। और इसमें सिर्फ हमें ऑयल नज़र आना चाहिए। ये पिसी हुई राई जो है, मैंने rai powder लिया है, वो हमने इसमें डाल दिया है, मिक्स कर लिया है। अच्छे से इसको मिक्स करना है। फुल फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करते रहें और जब तक इसके अंदर से पानी की बिल्कुल जो इसकी पहचान है, जब तक आपको कढ़ाई में कड़कड़ की आवाज़ आती है तो इसका मतलब उसमें हल्का सा मॉइस्चर है। जब वो सूख जाएगा, ओनली ऑयल हमें इसमें नज़र आएगा, तब हम गैस को बंद करेंगे और इसके बाद इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जो ये इंस्टेंट अचार हम बनाते हैं फ्रेंड्स, कुछ आप हल्का या तो आप इसको कच्चा बिल्कुल बना के रखते हैं तो चार पाँच दिन के बाद यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो हमें इमीडिएटली यूज़ करना है, जैसे अब मैं बना रही हूँ, हम इसको ठंडा होने के बाद इमीडिएटली यूज़ कर सकते हैं। आजकल सर्दी है तो आधे घंटे में ये बहुत अच्छे से ठंडा हो जाता है। इंस्टेंट अचार जो इनको भी हम सेव करके रख सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं। प्रिजर्वेटिव के तौर पर हम इसमें वाइट vinegar यूज़ कर रहे हैं तो उससे ये काफ़ी दिन तक सेव रहता है, कोई इसमें ख़राबी नहीं आती है। लेकिन जो हमने बहुत दिनों तक रखना है उसमें थोड़ा सा बाद में गर्म करके ऑयल डाल दें, थोड़ी सी हींग उसमें डालकर भून लें और ऑयल डालकर उसको रख दें तो वो आपका काफ़ी लंबे समय तक यानी कि साल से ऊपर भी आराम से यूज़ कर सकते हैं आप उसे। किसी तरह की उसमें फंगस वगैरह कुछ नहीं लगती है। आप उसे बीच बीच में कई बार धूप दिखा लें तो वो अचार आपका हमेशा सुरक्षित रहेगा। vinegar मैंने इसमें ऐड कर दिया है। vinegar में भी देखिए थोड़ा सा पानी होता है, गीलापन होता है, तो हमने इसको भी इसी तरह से फुल फ्लेम के ऊपर लगातार चलाते हुए सुखा लेना है। तो गाजर मूली में जो पहले से सूखी हुई है वो इस vinegar को एब्जॉर्ब कर लेगी और जो एक्स्ट्रा बचेगा वो हमारा फ्लेम के ऊपर, गैस के ऊपर जो तेज़ आंच हमने रखी है उससे वो पूरी तरह से सूख जाएगा। स्पाइसेस जो मैंने बताए हैं आपको उसमें भी आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको मिर्च कम खानी है तो थोड़ी कम डाल सकते हैं, हरी मिर्च नहीं डालनी है तो ना डालें। नमक थोड़ा कम ज़्यादा करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। मैंने इसमें टू दो टेबल स्पून सॉरी टी स्पून नमक यूज़ किया है। तो ये बहुत अच्छा स्पाइसी सा है।
मैं अक्सर इसी तरह से बनाती हूँ तो मैं बता सकती हूँ आपको कि ये काफ़ी स्पाइसी होता है, तीखा होता है बहुत और खाने में मज़ा आता है। देखिए कढ़ाई में इस तरह से अलग करके आपको दिखा रही हूँ। ये इसमें हल्का सा अभी वाटर कंटेंट थोड़ा सा है। पूरी तरह इसको सूखने तक हम इसको हाई फ्लेम पर ही लगातार चलाते हुए पकने देंगे। और इतनी देर में ही जो हमारी गाजर मूली है, ये बहुत अच्छे से जितनी हमें इसको गलाना चाहिए उतनी गल भी जाएगी। खाने में ये थोड़ा क्रंची भी रहेगा। लगातार चलाना है, इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान में रखें, नहीं तो मसाले जो हैं नीचे इकट्ठे होके जलने लगेंगे। सात आठ मिनट इसको तकरीबन हाई फ्लेम पर पकाने में लगेंगे। और गाजर और मूली आपको पता ही है, इतने सॉफ्ट होते हैं कि सात आठ मिनट में बहुत अच्छे से वो बन भी जाते हैं। जैसे हमें चाहिए उस तरह के हो जाएँगे। गाजर, मूली, गोभी, अगर आप इसमें गोभी भी ऐड करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, शलगम डाल सकते हैं। और अगर आपको खट्टा मीठा अचार बनाना है फ्रेंड्स, तो आपको जस्ट इसमें गुड़ ऐड करना है। वो भी आप उसी समय पे करें जब आप इसको बिल्कुल पकाने के लिए रखें। जैसे हमने जब इसमें सिरका ऐड कर लिया है, उसी टाइम पर आप इसमें गुड़ को घिसकर कद्दूकस करके इसमें ऐड कर दें, तो उससे आपका अचार जो है खट्टा मीठा तैयार हो जाएगा। और खट्टा मीठा अचार भी इंस्टेंट होगा आपका, उसको भी आप उसी समय खा सकते हैं। मैंने गैस बंद करके इसको गैस से उतार लिया है। आधे घंटे के बाद ठंडा हो जाए अच्छे तरीके से, तो इसको आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, किसी डब्बे में, किसी भी चीज़ में आप इसको डालकर, कांच का हो या फूड ग्रेड प्लास्टिक का, उसमें डालकर आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी अब पानी की कोई ड्रॉप नहीं नज़र आएगी, खाली ऑयल है जो हमने यूज़ किया है। ठंडा हो चुका है, मैं इसको एक डब्बे में निकाल के रख रही हूँ और आप इसे एयर टाइट में ही रखें। इसका भी एयर टाइट जो लिड है वो लगाकर मैं इसे स्टोर कर लूँ। चाहूँ, चाहे तो आप इसे फ्रिज में रख लें। ये अचार हमने पकाकर बनाया है, इसमें सिरके का यूज़ किया है, तो ये अचार वैसे भी ख़राब होने वाला नहीं है। तो फ्रेंड्स, रेडी है सीजनल गाजर मूली का अचार, जिसमें हमने थोड़ी सी हरी मिर्च भी यूज़ किया है। बहुत ही टेस्टी बना है फ्रेंड्स, एक बार बना कर देखिए, कमेंट कीजिए कैसा बना है। Thank you friends, thanks for watching.